हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे spatial margin of profitability DM Smith की जो थ्योरी है। ये एक Industrial Location Theory है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लगातार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और इसे हम कुछ चंद मिनटों में अभी डिस्कस करने वाले हैं। ये शॉर्ट वीडियो जो सीरीज है उसका ही ये लेक्चर है। आप दो तीन देखिए डायग्राम देखेंगे बस कंप्लीट, और इसका आप हर एक क्वेश्चन बनाएंगे, ये मेरी आपसे गारंटी है। जाकर इसको क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे तो भी आप आराम से सारे क्वेश्चंस को इसके बना पाएंगे। ठीक है, तो इसे बस शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बातें बता देते हैं। हमारा लक्ष्य बैच शुरू हो गया है दिसंबर 2022 के लिए। आप में से जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। और ये हमारे पेड बैचेस हैं, उनकी फीस सामने आपको लिखी गई है। बैच 1 2 3 4, मेथड 1 या मेथड 2 से आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैं ज़्यादा समय यहाँ पर नहीं लूंगा आपका, ठीक है। आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए आप मुझे यहाँ पर व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को देख सकते हैं जिसमें बैच के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन दी गई है। और इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, ये पूरी पीडीएफ, ये पूरी पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी जो कि फ्री है। आप लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन में, उससे ज्वाइन कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली सर्च करेंगे Geography with Ankit Telegram पर तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको free PDF, notes, class link, important study material दिया जाता है। ठीक है, डेली क्लास की टाइमिंग पीवाईक्यू उसका हम प्रैक्टिस कर रहे हैं 2021 से लेकर के 2012 तक, जो कि आपका अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। 7:45 से 8:45 एम ये फ्री क्लास होती है, उसके बाद हम पेड क्लास में मिलते हैं। ठीक है, अगर आप चैनल से नए हैं तो जुड़ जाइए, पुराने हैं तो शेयर कीजिए, और नए हैं तब भी शेयर कीजिए। ठीक है, चलिए देखिए, स्पेशल मार्जिन ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी कहते हैं। मार्जिन का मतलब क्या है? दो शब्द हैं, एक है स्पेशल, दूसरा है मार्जिन। प्रॉफिटेबिलिटी डीएम स्मिथ की ये थ्योरी है। डीएम स्मिथ ने, अ, अपनी ये थ्योरी इंडस्ट्री को कहाँ पर लोकेट किया जाए जहां पर उसे मैक्सिमम प्रॉफिट मिले, जितनी भी थ्योरीज हैं वो सब इसी बात के लिए, अ, एक फाइंड आउट कर रही हैं क्वेश्चंस को, क्वेश्चन का आंसर कि बेस्ट लोकेशन क्या हो जहां पर इंडस्ट्री को बेस्ट, सबसे ज्यादा बेनिफिट हो। तो इन्होंने कहा कि मार्जिन सेट कर दीजिए। एक ज्योग्राफिकल एरिया है, ज्योग्राफिकल एरिया में इन्होंने पेपर के जैसे मार्जिन लगाए, जैसे हम पेपर लेते हैं एग्जाम में और एक मार्जिन लगा देते हैं, इसकी बाहर हमें नहीं लिखना है, लिखना यहाँ पर है। तो वैसे ये एक स्पेशल एरिया में, एक स्थानिक क्षेत्र में मार्जिन सेट कर देते हैं। ठीक है, यानी कि एक बाउंड्री सेट कर देते हैं कि इसके बाहर इंडस्ट्री नहीं लगानी है, इसके अंदर मैक्सिमम बेनिफिट कहाँ होगा ये हमें ढूंढना है। तो इसीलिए इनकी थ्योरी को spatial margin of, uh, to profitability कहते हैं, क्योंकि प्रॉफिट सबसे ज्यादा कहाँ होगा ये ढूंढ रहे हैं। ठीक है, ये डीएम स्मिथ ने इंट्रोड्यूस किया था एक सिंपल मॉडल Industrial Location का। किस बेस पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, based on his study of steel mill in Itabira Brazil. इनकी स्टडीज पर, इस एरिया की स्टडीज पर इन्होंने अपने मॉडल दिया है कि कहाँ पर इंडस्ट्री को लगाया जाए कि उसका मैक्सिमम बेनिफिट हमें मिल सके। इन्होंने बुक लिखी थी इंडस्ट्रियल लोकेशन नाम से 1971 में, ये भी आपको याद रखना है। ओके, अब इसमें तीन कंडीशन ये बताते हैं कि तीन कंडीशन में इंडस्ट्री को हम लगा सकते हैं कहीं पर। Okay, cost curve, revenue curve, दो तीन तरीके के कर्व हैं, तीन फिगर अभी आपको दिखाएँगे। एक तो कॉस्ट कर्व होता है, एक रेवेन्यू कर्व होता है, और एक वो कर्व होता है जो एक्चुअल में रिप्रेजेंट करता है, एक्चुअल मतलब रियल जो एक्सपीरियंस है उसको ये रिप्रेजेंट करते हैं। एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं। कि पहला कर्व आपको दिखाई देगा, इसमें दिखाया जा रहा है कि रेवेन्यू कर्व कांस्टेंट है, यहाँ पर प्राइस लिखा हुआ है ना, इसको आप रेवेन्यू समझिए। रेवेन्यू, रेवेन्यू का मतलब होता है जो हमें प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट आप इसको कह सकते हैं। ये प्रॉफिट भी लिखा आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको प्रॉफिट भी याद रखिए, या प्राइस भी लिखा हुआ आ सकता है, या डिमांड भी यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप देखिए जहाँ पर कॉस्ट और रेवेन्यू में मैक्सिमम डिफरेंस होगा, कॉस्ट और प्रॉफिट में मैक्सिमम डिफरेंस होगा। कॉस्ट का मतलब जो लागत लगी है एक पेन को, मतलब एक लोकेशन ए, एक लोकेशन है बी। लोकेशन ए पर पेन को बनाने में जो खर्चा आता है इंडस्ट्री का, सपोज कि वो पांच, पांच रुपए आता है और मार्केट में ये बिक जाता है दस रुपए का। वहीं लोकेशन बी में इसको बनाने में खर्चा आता है आठ रुपए का और बिक जाता है दस रुपए का। तो बताइए कौन सी लोकेशन ज्यादा बेनिफिशियल है? लोकेशन ए है। तो यही इन्हें ढूंढना है, जहाँ पर कॉस्ट और रेवेन्यू में मैक्सिमम डिफरेंस होगा। इस लाइन को बहुत अच्छे से याद रखिए, कॉस्ट खर्चा, रेवेन्यू जो बेनिफिट है, जो इनकम है, इसे आप इनकम भी कह सकते हैं। कॉस्ट और इनकम में ज्यादा डिफरेंस होता है जहां पर, वो एरिया ज्यादा बेनिफिट वाला होता है। जैसे यहाँ पर देखिए डिफरेंस ज्यादा है, यहाँ पर डिफरेंस कम है, तो ये कम बेनिफिशियल है। समझ रहे हैं बात? तो इनकम और इसका हमें ध्यान रखना है। अब ये कहते हैं कि अगर मान लीजिए कि हम एक डायग्राम बनाएँ और यहाँ पर आपको इनकम, प्राइस या इनकम या फिर आप इसे रेवेन्यू कह सकते हैं, रेवेन्यू, जहाँ पर रेवेन्यू मान लीजिए कांस्टेंट है, मतलब पूरे क्षेत्र में यहाँ से लेकर के इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक रेवेन्यू सब में बराबर आएगा। अगर बेनिफिट दस रुपए का हो रहा तो दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए, सब में दस रुपए का बेनिफिट है। लेकिन अब ये डिपेंड कर सकता है कि कॉस्ट कहाँ पर है। सब जगह प्राइस कितना है, मतलब बेनिफिट हमें कितना मिल रहा है, इनकम दस रुपए हो रही है। अब ये इस बात पर डिपेंड करेगा इंडस्ट्री कहाँ पर लगानी कि कॉस्ट कहाँ पर सबसे कम है। जहाँ कॉस्ट सबसे कम होगी वही तो हमारे लिए लोकेशन अच्छी होगी ना। अब यहाँ पर देखो कॉस्ट कितना है, यहाँ पर पंद्रह रुपए कॉस्ट आ रही है तो बिल्कुल हमारे लिए सही नहीं है, क्योंकि कॉस्ट ही पंद्रह रुपए है, मिल हमें दस रहा है तो, तो घाटे का सौदा है। तो इन्होंने मार्जिन सेट कर दिया है, ये लिखा हुआ ना एम वन, एम ए और एम बी। एम ए और एम बी क्या है, ये मार्जिन है कि आप इसके बाहर तो इंडस्ट्री नहीं लगाएंगे, ये नो इंडस्ट्रियल जोन है, दिख रहा है ना, इसीलिए, क्योंकि यहाँ पर इनकम से ज्यादा तो कॉस्ट आ रही है, पंद्रह रुपए यहाँ पर कॉस्ट आ रही है, जबकि हमें मिलेगा दस रुपए। हाँ, इसके अंदर हमें नुकसान नहीं होगा, ये वाला जो एरिया है पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक का, इसके अंदर नुकसान नहीं होगा, लेकिन मैक्सिमम बेनिफिट कहाँ होगा, जहां पर इनकम में और कॉस्ट में मैक्सिमम डिफरेंस होगा। कहाँ दिख रहा है आपको डिफरेंस ज्यादा? कॉस्ट घटी घटी घटने के बाद धीरे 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 करके ये पॉइंट आ गया। इस पॉइंट पर कॉस्ट सबसे कम है, खर्चा सबसे कम है और बेनिफिट सबसे ज्यादा है। सपोज कि यहाँ पर दस रुपए का ही बेनिफिट होगा, लेकिन कॉस्ट यहाँ पर दो रुपए है, यहाँ पर चार रुपए है, यहाँ पर छह रुपए कॉस्ट है, यहाँ पर सात रुपए है, यहाँ पर आठ रुपए है। नुकसान नहीं होगा लेकिन मैक्सिमम बेनिफिट यहाँ पर होगा। तो ओ पॉइंट हमारे लिए मैक्सिमम बेनिफिट वाला है। एक चीज इसमें ध्यान रखनी है, जब भी इनकम, इनकम का कर्व कांस्टेंट होता है तो वो कर्व बनता है कैसा, वी शेप का बनेगा। देखो वी शेप बन गया ना। इनकम को, इनकम कर्व या जो हमारा बेनिफिट वाला कर्व है या जिसे हम रेवेन्यू कर्व कह सकते हैं, ये कांस्टेंट होता है, यानी कि एक लीनियर तरीके से हमें दिख रहा है, तो कॉस्ट कर्व हमेशा वी शेप में होगा, दिख रहा होगा आपको। एक कंडीशन ये है। दूसरी कंडीशन, जब कॉस्ट कर्व कांस्टेंट होता है, मतलब आप चाहे यहाँ पर इस पॉइंट पर इंडस्ट्री लगाइए, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, कहीं पर भी लगाएंगे, कॉस्ट बराबर ही आएगी। सपोज पूरे एरिया में कॉस्ट आ रही है दस रुपए, दस रुपए कॉस्ट है। अब हमारी इनकम या प्रॉफिट सबसे ज्यादा कहाँ है ये डिपेंड करेगा कि इंडस्ट्री कहाँ पर लगाएं। यहाँ पर हम लगा रहे हैं इंडस्ट्री इस पॉइंट पर, तो हमारी जो कॉस्ट है वो दस रुपए आ रही है, लेकिन रेवेन्यू यहाँ पर आठ ही रुपए हो रहा है, ऐसे ही यहाँ पर हो रहा है आठ रुपए, तो ये तो नो इंडस्ट्रियल जोन है, है ना, क्योंकि यहाँ पर रेवेन्यू कम है, तो इसमें तो हम नहीं लगाएंगे। अब यहाँ से ढूंढेंगे हम मार्जिन ए से लेकर मार्जिन बी तक कि मैक्सिमम बेनिफिट कहाँ पर हो सकता है। कॉस्ट कांस्टेंट है लेकिन रेवेन्यू यहाँ पर इस पॉइंट पर सबसे ज्यादा हो रहा है, इसीलिए तो यहाँ पर एक चोटी बन गई है। तो यहाँ पर मान लीजिए अगर कॉस्ट दस रुपए आ रही है तो यहाँ पे बीस रुपए का ये पेन बिक जा रहा है, तो इसलिए कॉस्ट और रेवेन्यू में मैक्सिमम डिफरेंस है, हमारे लिए ये वाली लोकेशन बेस्ट है। तो ओ पॉइंट पर हम इंडस्ट्री को लगाएंगे। और शेप कैसा बन रहा है, ए शेप बन रहा है। कब? जबकि कॉस्ट कर्व कांस्टेंट होता है। जब पूरे क्षेत्र में खर्चा बराबर आएगा तो रेवेन्यू कर्व कैसा बनेगा, ए शेप का बनेगा। तीसरी कंडीशन ये कहते हैं जो कि रियल वर्ल्ड की है, ठीक। ये इनका कहना है कि ये जो दो कंडीशन हमने देखी है अभी, कंडीशन एक और कंडीशन दो, ये दोनों ही आप कह सकते हैं कि ये एक थियोरेटिकल एस्पेक्ट है, लेकिन जो रियल वर्ल्ड में इसका एप्लीकेशन है तो दोनों के दोनों कर्व वेरी करते हैं। कॉस्ट कर्व भी वेरी करता है और रेवेन्यू कर्व भी वेरी करता है। इसका मतलब यह है कि कॉस्ट भी बढ़ते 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 घट सकती है, फिर बढ़ सकती है, दोनों ही।
और रेवेन्यू कर्व भी एक ही साथ बढ़ सकता है, फिर घट सकता है, फिर और घट सकता है। अभी पीछे हमने केवल थ्योरेटिकल एस्पेक्ट देखा था, एक को कांस्टेंट कर दिया था और दूसरे को कांस्टेंट नहीं किया था, वेरी किया था, लेकिन रियल वर्ल्ड में ऐसा होता है। फिर भी आपको क्या ध्यान देना है, रियल वर्ल्ड में भी जहां पर रेवेन्यू और कॉस्ट इसमें मैक्सिमम डिफरेंस होगा, कहां पर है देखिए ये पॉइंट है ना, तो ये हमारे लिए ऑप्टिमम लोकेशन है। ऑप्टिमम मतलब इष्टतम, सबसे ज्यादा बेनिफिशियल लोकेशन यही है। एग्जाम में भी आपको यही ध्यान देना है। सिंपल सा ये देखना है कि डिफरेंस सबसे ज्यादा कहां पर है, कॉस्ट और रेवेन्यू के कर्व में सबसे ज्यादा डिफरेंस जहां पर होगा वही लोकेशन हमारे लिए मैक्सिमम बेनिफिट वाली लोकेशन होगी। हो सकता है कि ये मान लीजिए कि ये ओ पॉइंट है, ये ओ पॉइंट आपको सेकंड नंबर पर दे दे, ये आपको थर्ड नंबर पर दे दे, थर्ड ऑप्शन में, फोर्थ ऑप्शन में, या फिर यहाँ पर लिख दिया बी, ए, बी और सी, और बी वाला ऑप्शन दे दे थर्ड में, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसलिए इसको ध्यान देना। अब इसके कुछ क्वेश्चंस मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा, इसमें इतनी ही चीजें बस आपको याद रखनी है। मैक्सिमम डिफरेंस जहां पर होगा वही लोकेशन आपके लिए मैक्सिमम बेनिफिट वाली होगी। इसका क्रिटिसिज्म होता है कि कॉस्ट और रेवेन्यू हमेशा लीनियर नहीं होते हैं, जैसे इन्होंने बताया कि लीनियर हो सकते हैं, लेकिन लास्ट में ये भी बोला है ये आपका रियल वर्ल्ड का एग्जाम्पल है, बाकी ये दो थियोरेटिकल एग्जाम्पल्स हैं, है ना। और साथ ही साथ ये कहते हैं कि इसमें इसका क्रिटिसिज्म ये भी होता है कि जो मार्केट डिमांड फैक्टर होते हैं वो यूनिफॉर्म नहीं होते हैं, जो डिमांड होता है वो सब जगह एक जैसा नहीं होता है, क्योंकि हर किसी की इनकम एक जैसी नहीं होता है, टेस्ट प्रेफरेंसेस ये सब में वेरिएशन होता है, इस वजह से ये थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो सकता है। इसको आपने काफी आसान तरीके से एक्सप्लेन करने का प्रयास किया हुआ है, है ना। तो ये इसका क्रिटिसिज्म भी है। तो ये आपका टॉपिक बस इतना ही है, इसमें इतना ही करना है। आप चौंक गए होंगे कि इतनी जल्दी हमें समझ में भी आ गया, बिल्कुल इसमें इतना ही है। ऐसे मेरे साथ अगर आप प्रिपेयर करोगे तो ऐसे ही होगा, आप चौंक जाओगे कि इतनी जल्दी हमें समझ में आ गया। ठीक, अब इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कीजिए यहाँ से, ये हमारा जो टेलीग्राम चैनल है यहाँ से आप डाउनलोड कीजिए। मिलते हैं इसी तरीके की और शॉर्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care, धन्यवाद।